Hello guys, I am Nigar and welcome to my YouTube channel English study. तो आज का मेरा टॉपिक है Synthesis, जिसमें हम देखेंगे Adjective Clause. तो वीडियो शुरू से अंत तक देखिएगा तभी समझ में आएगा, क्योंकि ये बड़ा ही डिफ़िकल्ट चैप्टर है। तो चलिए देखते हैं SynthesisAdjective Clause. तो क्या होता है Adjective Clause? तो Adjective Clause किसी एडजेक्टिव की तरह काम करता है तथा ये प्रिंसिपल क्लास में आए हुए नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है। Adjective Clause किसी रिलेटिव प्रोनाउन जैसे who, which, whose, whom, that, as, etc या किसी relative adverb where, why, how, when से शुरू होता है। रिलेटिव प्रोनाउन का हिंदी में अर्थ देखें तो हु के माने जो या जिसने, यानी इस कंजंक्शन का अर्थ हिंदी में जा से शुरू होएगा। तो रिलेटिव प्रोनाउन who का अर्थ होता है जो या जिसने, ये व्यक्ति के लिए यानी सजीव के लिए यूज होता है। वहीं पर विच की बात की जाए तो विच वस्तुओं के लिए तथा जानवरों के लिए यूज होता है और विच निर्जीव के लिए यूज होता है। तो विच का अर्थ क्या होता है? जो। वहीं पर हुज की बात की जाए तो हुज सजीव व निर्जीव दोनों के लिए यूज होता है। हुज का हिंदी अर्थ होता है जिसका या जिसकी, ये पॉजिटिव यानी ये रिश्ता बताता है। वहीं पर होम की बात की जाए तो जिसे या जिसको, और ये भी सजीव के लिए यूज होता है। और who subjective case के लिए यूज होता है, वहीं पर होम ऑब्जेक्टिव केस के लिए यूज होता है। वहीं पर रिलेटिव एडवर्ब की बात की जाए तो रिलेटिव एडवर्ब में when, Y और हाउ आता है। तो व्हेन बताता है समय के लिए, वाई आता है कारण यानी रीजन के लिए, और हाउ आता है मैनर या मेथड के लिए। तो व्हेन का हिंदी अर्थ जब होता है, वाई का हिंदी अर्थ जिस वजह से, और हाउ जिस तरीके से। तो व्हेन बताता है समय को, वाई बताता है रीजन या कारण को, और हाउ बताता है मैनर या मेथड को। तो चलिए एग्जाम्पल से आपको सब समझ में आ जाएगा। This is the girl whose eyes are blue. तो हुज क्या है? हुज रिलेटिव प्रोनाउन है, और रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होने वाला क्लास Adjective Clause होता है। तो ये इस रिलेटिव प्रोनाउन यानी इस Adjective Clause से पहले, क्या आया है? नाउन आया है। This is the girl, ये प्रिंसिपल क्लास है और प्रिंसिपल क्लास में the girl क्या है? नाउन है। तो इस गर्ल की विशेषता ये पूरा Adjective Clause बता रहा है। This is the girl, ये वही लड़की है, हुज आईज are blue, जिसकी आंखें नीली हैं, जिसकी आंखें नीली है। तो यह ये Adjective Clause इस गर्ल की विशेषता बता रहा है। हुज क्या है? हुज रिलेटिव प्रोनाउन है और रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होने वाला क्लास क्या होता है? Adjective Clause होता है। दूसरा सेंटेंस देखिए, I know the girl who is dancing, मैं उस लड़की को जानता हूँ who is dancing, जो डांस करती है। तो ये हु क्या है? रिलेटिव प्रोनाउन है और रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होने वाला क्लास क्या होता है? Adjective Clause होता है। और Adjective Clause अपने से पहले आए हुए नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है। तो I know the girl, मैं उस लड़की को जानता हूँ is dancing, जो डांस कर रही है। तो ये Adjective Clause इस नाउन की विशेषता बता रहा है। आगे सेंटेंस देखिए, I like the food that is simple. I like the food that is simple, मैं वो खाना पसंद करता हूँ that is simple, जो साधारण होता है। तो ये फूड क्या है? फूड नाउन है। फूड क्या है? नाउन है। और ये दैट क्या है? That relative pronoun है और रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होने वाला क्या क्लास क्या होता है? Adjective Clause होता है। और Adjective Clause क्या करता है? अपने से पहले आए हुए नाउन, ये नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है। तो the food यानी I like the food, मैं वो खाना पसंद करता हूँ जो साधारण होता है। तो इस फूड की विशेषता ये पूरा Adjective Clause बता रहा है। I know the method how I should do it, मैं उस मेथड को जानता हूँ how I should do it, जिसे मैं how I should do it, जिस तरह से मैं इसे पूरा कर सकूं या कर सकूं या मुझे पूरा करना चाहिए। तो ये मेथड क्या है? मेथड नाउन है। और जब मेथड या तरीका बताएगा तो क्या आएगा? कंजंक्शन how आएगा। हाउ क्या है? रिलेटिव एडवर्ब है। और ये रिलेटिव एडवर्ब क्या बताता है? मेथड या तरीका बताता है। तो मैं उस तरीके को जानता हूँ जिस तरीके से मैं इसे कर सकूं या जिस तरीके से मुझे इसे करना चाहिए। He does not know the place, he does not know the place, वो उस स्थान को नहीं जानता वेयर he was born, जहां वो पैदा हुआ था या जहां उसने जन्म लिया था। तो वेयर क्या बताता है? वेयर रिलेटिव एडवर्ब है और ये क्या बताता है? ये स्थान बताता है। क्या बताता है? स्थान बताता है। तो देखिए वेयर से पहले क्या आया है? स्थान आया है और इस नाउन की ये विशेषता बता रहा है कि मैं उस स्थान को जानता हूं जहां उसने जन्म लिया था। The boy who is here is intelligent. अब देखिए ये क्या है? हु क्या है? Who relative pronoun है। ये अपने से पहले आए हुए नाउन की क्या बता रहा है? विशेषता बता रहा है। The boy लड़का, who is here जो यहाँ है, is intelligent क्या है? बुद्धिमान है।
The man whom you saw is a professor. आदमी, ये क्या है? The man क्या है? नाउन है, और ये होम क्या है? रिलेटिव प्रोनाउन है, और ये अपने से पहले हुए आए हुए नाउन की क्या कर रहा है? विशेषता बता रहा है। तो Adjective Clause क्या करता है? अपने से पहले आए हुए नाउन या प्रोनाउन की क्या बताता है? विशेषता बताता है। तो होम किसके लिए आता है? सजीव के लिए आता है, यानी किसी व्यक्तियों के लिए आता है। और कब आता है? ऑब्जेक्टिव केस जब हो। और हु कब आता है? जब सब्जेक्टिव केस हो, यानी हु के बाद कभी भी वर्ब आता है। हु के बाद जब भी आएगा तो वर्ब आएगा, कोई ना कोई वर्ब आएगी। और होम के बाद क्या आएगा? सब्जेक्ट आएगा। होम के बाद सब्जेक्ट आएगा, क्योंकि होम क्या है? ऑब्जेक्टिव केस है। तो the man whom you saw is a professor, जिस आदमी को the man, जिस आदमी को होम you saw तुमने देखा, is a professor, क्या है? प्रोफेसर है। तो ये पूरा Adjective Clause इस मैन की विशेषता बता रहा है। तो आगे चलिए थोड़ा सा और देख लेते हैं। सेंटेंस कुछ और है। The dog which is black is mine. The dog which is black is mine. तो विच क्या है? रिलेटिव प्रोनाउन है, और ये विच निर्जीव वस्तुओं के लिए तथा जानवरों के लिए यूज होता है। तो the dog which is black, कुत्ता जो काला है, is mine मेरा है। तो ये विच क्या है? रिलेटिव प्रोनाउन है, और रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होने वाली क्लॉज क्या होती है? Adjective Clause होती है। और Adjective Clause अपने से पहले हुए आए हुए नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है। तो ये इस डॉग की विशेषता ये Adjective Clause बता रहा है, कुत्ता जो काला है मेरा है। तो विच किसके लिए यूज होता है? निर्जीव वस्तुओं और जानवरों के लिए। This is the car which I have bought is red. अब यहाँ पर देखिए, this is the car which I have bought. अब यहाँ पर कार क्या है? निर्जीव वस्तु है। तो this is the car, ये वही कार है which I have bought, जो मैंने खरीदी थी, is red, क्या है? लाल है। तो ये Adjective Clause अपने से पहले आए हुए नाउन की क्या बता रहा है? विशेषता बता रहा है। This is the dog whose name is Tommy, ये वही कुत्ता है जिसका नाम क्या है? टॉमी है। अब हुज का प्रयोग देखिए, हुज निर्जीव के लिए भी आता है और सजीव के लिए भी आता है। ये पॉजेशन बताता है, अधिकार बताता है, यानी इस हुज रिलेटिव प्रोनाउन है और इसके पहले भी नाउन आता है और इसके बाद में, यानी इसके पहले भी नाउन आता है और बाद में भी नाउन आता है, और इस दो नाउन के बीच में क्या बताता है? अधिकार बताता है। तो this is the dog, ये वही कुत्ता है, हुज नेम, जिसका नाम क्या है? टॉमी है। तो ये अधिकार बताता है, दो नाउन के बीच में क्या करता है? अधिकार बताता है। तो ये वही कुत्ता है जिसका नाम क्या है? टॉमी है।
This is the boy, ये वही लड़का है, हुज ब्रदर, जिसका भाई, is a teacher, क्या है, अध्यापक है। अब देखिए the boy और ये हुज क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है। रिलेटिव प्रोनाउन सजीव और निर्जीव दोनों के लिए आता है। यहाँ देखिए डॉग कुत्ते के लिए आया, यहाँ किसके लिए आया है, लड़के के लिए आया है, लड़का जो कि सजीव है, व्यक्त है। तो यहाँ पर देखिए हुज के पहले भी नाउन आया है और बाद में भी नाउन आया है। इस दो नाउन के बीच में क्या बताता है, अधिकार बताता है कि वो this is the boy, ये वही लड़का जिसका भाई, जिसका, इस लड़के का भाई, जिसका भाई क्या है, टीचर है। This is the teacher, ये वही टीचर है that taught my children, जिसने मेरे बच्चों को पढ़ाया था। तो डैट का यूज निर्जीव के लिए भी होता है, सजीव के लिए भी होता है। और हम इस डैट वाला सेंटेंस को हम इस तरह से भी बना सकते हैं। देखिए this is the teacher, this is the teacher, हम यहाँ पर विच का भी यूज कर सकते हैं, हम यहाँ पर हु का यूज भी कर सकते हैं। टीचर क्या है, व्यक्त है, तो यहाँ पर हम हु का भी यूज कर सकते हैं। This is the teacher who taught my children. तो जहां पर हम डैट का यूज करते हैं वहां पर हु का भी यूज कर सकते हैं। This is the teacher, ये वही टीचर है, ये वही अध्यापक है, that taught my children, जिसने मेरे बच्चों को पढ़ाया। ठीक वही सेंटेंस ये भी है, this is the teacher, ये वही टीचर है, who taught my children, जिसने मेरे बच्चों को पढ़ाया। तो जहां पर हम डैट का यूज कर सकते हैं वहां पर हम हु और विच का भी यूज कर सकते हैं। दूसरा देखिए, this is the car, ये वही कार है, that is red. This is the car, ये वही कार है, that is red, जो कि लाल है। तो देखिए यहाँ पर that teacher के लिए आया है यानी व्यक्ति के लिए आया है, और यहाँ पर डैट किसके लिए आया है, कार के लिए आया है यानी वस्तु के लिए आया है। तो डैट व्यक्ति के लिए भी आ सकता है और वस्तु के लिए भी आ सकता है। तो अब हम इस सेंटेंस को विच से भी बना सकते हैं। देखिए this is the car, ये वही कार है, which is red. तो हम इसको विच से भी बना सकते हैं और डैट से भी बना सकते हैं। और व्यक्ति की बात आवे तो हम यहाँ पर देखिए डैट का भी यूज कर सकते हैं और हु का भी यूज कर सकते हैं। तो चलिए डैट से प्रयोग होने वाले सेंटेंस और भी हम दो तीन देख लेते हैं।
दैट से शुरू होने वाले सेंटेंस देखिए, everything, nothing, the only, any, all, everyone, much, little, a little, the same, the few. अगर सेंटेंस में आ जाते हैं तो दैट का यूज होता है। जैसे कि सेंटेंस है my father has given me everything, मेरे पिता ने मुझे सब कुछ दे दिया, that he had, जो कुछ उसके पास था। तो देखिए एवरीथिंग यहाँ पर आया है और दैट का यूज हुआ है, तो दैट क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है। और जब everything, nothing, the only, any, all, everyone, much, little, a little, the same, the few आ जाता है तो क्या यूज होता है, दैट का। तो सेंटेंस मैंने आपके सामने लिखा है, तीन है sentence. My father has given me everything that he had, this is the only pen, this is the only pen. देखिए the only आया है और यहाँ पर दैट का यूज हुआ है। This is the only pen that I bought yesterday. He has read the few books that I gave him. He has read the few, the few आया है, दैट का यूज हुआ है। तो he has read the few books, उसने कुछ किताबें पढ़ी, उसने कुछ किताबों को पढ़ा था, that I gave him, जो कि मैंने उसे दिया था। तो ये दैट से शुरू होने वाले सेंटेंस है, इन सेंटेंस में दैट का यूज होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और जो लोग चैनल पर नए हो उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thanks.